आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप WordPress website में GeneratePress Theme को यूज़ करके एक News Website को डिज़ाइन कर सकते हैं। तो अगर आपको जानना है तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जो आज website डिज़ाइन करके दिखाऊंगा वो देखने में कैसा रहेगा। जैसे कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, सबसे पहले जो website में ऊपर में मिलेगा आपको एक प्राइमरी नेविगेशन मेनू ऑप्शन, और उसके बाद जो होम पेज है तो होम पेज के अंदर डिज़ाइन कुछ इस टाइप का देखने के लिए मिलेगा, जिसमें आपको मिल जाएगा लेटेस्ट न्यूज़ का ऑप्शन और उसके नीचे आपको मिल जाएगा मल्टीपल कैटेगरी ऐड करने का ऑप्शन, जिसका डिज़ाइन देखने में कुछ इस टाइप का रहेगा। और इसमें जितने भी कैटेगरी आप देख पा रहे होंगे इससे ज़्यादा भी आप कैटेगरी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद आपको यहाँ पे मिल जाएगा एक वेब स्टोरी का ऑप्शन और उसके नीचे आपको मिल जाएगा और एक कैटेगरी का ऑप्शन, जिसका डिज़ाइन देखने में कुछ इस टाइप का है। तो इसमें जितने भी आप कैटेगरी देख रहे हैं इसको आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, इसको करना बहुत ही आसान रहेगा। अगर आप किसी भी कैटेगरी को खोलेंगे तो उसके अंदर जो डिज़ाइन है कुछ इस टाइप का देखने के लिए मिल जाएगा। तो अगर आप नीचे आएंगे तो उसका नेविगेशन ऑप्शन भी देखने के लिए मिल जाएगा, जैसे पेज वन से अगर पेज टू में जाना है तो उसका ऑप्शन यहाँ पे नीचे मिल जाएगा। अगर आप किसी भी न्यूज़ आर्टिकल को पढ़ेंगे तो सबसे पहले ऊपर में उस न्यूज़ आर्टिकल का इमेज देखने के लिए मिलेगा, उसके बाद उस पोस्ट का टाइटल और उसके नीचे जिसने पोस्ट किया है उसका फ़ोटो, उसका नाम और जिस डेट में पब्लिश किया है वो यहाँ पे शो करेगा। अगर न्यूज़ को अपडेट किया जाता है तो यहाँ पे अपडेटेड डेट भी शो करेगा। उसके नीचे आपको सोशल शेयरिंग बटन देखने के लिए मिल जाएगा और उसके बाद जो मेन आर्टिकल का कंटेंट है वो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। और उसके नीचे आपको मिल जाएगा जो रिलेटेड न्यूज़ का ऑप्शन है वो, मतलब उस पर्टिकुलर कैटेगरी के अंदर जो भी लेटेस्ट रिलेटेड न्यूज़ आएगा वो यहाँ पे शो करेगा। और अगर बात करें साइड बार की, तो साइड बार में आपको सबसे पहले तो एक एडवर्टाइजमेंट का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप गूगल एडसेंस का जो ऐड कोड है उसको आप ऐड कर सकते हैं। और उसके नीचे आपको मिल जाएगा लेटेस्ट न्यूज़ का ऑप्शन। इसमें जितने भी website के अंदर लेटेस्ट न्यूज़ पब्लिश होगा तो वो यहाँ पे शो करेगा। और यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट कितना शो करना चाहते हो वो आपके हाथ में है, आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके नीचे आपको मिल जाएगा एक आसान सा फुटर ऑप्शन, जिसमें आपको कॉपीराइट सेक्शन मिल जाएगा। और उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट लिंक्स होता है, privacy policy, disclaimer, about us, contact us, उस सभी के सभी इंपॉर्टेंट लिंक ऐड करने का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। ये जो डिज़ाइन हमने बनाया है एकदम मोबाइल responsive है, तो इसका जो मोबाइल व्यू में डिज़ाइन है वो देखने में कुछ इस टाइप का रहेगा, जो एकदम हंड्रेड परसेंट मोबाइल responsive है। और एक News Website के लिए responsive होना बहुत ही ज़रूरी है, बिकॉज जो ट्रैफिक ऑलमोस्ट 90 टू 95% जो ट्रैफिक आता है वो मोबाइल से ही आता है। तो जो मोबाइल का जो डिज़ाइन है वो एकदम responsive होगा, तभी जाकर यूज़र को website अच्छा लगेगा। तो इसके वजह से जो website का जो इम्प्रेशन है वो बढ़ता है और उससे जो एडसेंस का रेवेन्यू है वो भी और भी ज़्यादा इंक्रीज होता है। तो ओवरऑल एक responsive डिज़ाइन एक website के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और ऐसे में अगर News Website बनाते हैं तो उसके लिए एक मोबाइल responsive डिज़ाइन होना बहुत ही ज़रूरी होता है। चलिए आप इस website का जो पेज स्पीड है इसको एक बार चेक करते हैं। तो गूगल पेज स्पीड में इसका जो स्पीड है ऑलमोस्ट मोबाइल व्यू में 92% है और डेस्कटॉप में है 99 परसेंट। ये जो लिंक है आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उस लिंक पे जाकर आप इस website का स्पीड टेस्ट भी कर सकते हैं, इसका जो भी लाइव डेमो है उसको भी आप चेक करके देख सकते हैं। तो ओवरऑल इसमें जो भी डिज़ाइन मिल रहा है एकदम रिस्पॉन्सिव है और इस डिज़ाइन को करने के लिए हमने Elementor जैसे किसी भी तरह की कोई भी plugin यूज़ नहीं किया है, जिसके चलते हमें इतना अच्छा स्पीड मिल रहा है। इसमें हमने सिर्फ और सिर्फ GeneratePress Theme और GeneratePress Theme का जितने भी डिफ़ॉल्ट रिसोर्सेस है उसी को हमने यूज़ करके इतना अच्छा सा एक News Website को डिज़ाइन किया है। तो चलिए आप देखते हैं कि इस डिज़ाइन प्रोसेस को कैसे किया जाता है। तो website को डिज़ाइन करने से पहले आपको हमारा इस website को खोलना है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस website में आपको बहुत सारे प्री डिज़ाइन टेम्पलेट मिल जाएगा, एकदम प्रीमियम क्वालिटी का है और सभी के सभी टेम्पलेट हमने GeneratePress Theme को यूज़ करके बनाया है, जिसके चलते ये मोबाइल responsive भी है और इसका जो स्पीड ऑप्टिमाइजेशन स्कोर है इसी थीम की तरह है। तो यहीं पे आपको मिल जाएगा एक थीम जिसका नाम है mobile responsive news website for GeneratePress. इसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इसमें आपको बाय नाउ ऑप्शन मिलेगा, इसमें क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको बाय नाउ बटन में क्लिक करना होगा। तो सबसे पहले आपको ये मोबाइल responsive जो न्यूज़ टेम्पलेट है GeneratePress का, इसको हमारे website से बाय करना होगा। तो इसका प्राइस है मतलब तेरह सौ रुपये का प्राइस है और अगर आप इस कूपन कोड को यूज़ करेंगे तो आपको पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑलरेडी इस कूपन कोड को हमने यूज़ किया है, जिसके चलते ऑलमोस्ट दो सौ रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है। तो ये जो कूपन कोड यहाँ पर दिखाई दे रहा है इसको अप्लाई कीजिए तो इंस्टेंटली पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इसको बाय करने के बाद आपको हमारे website में माई अकाउंट ऑप्शन में आना होगा और यहाँ पे आकर अपना अकाउंट को लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड ऑप्शन मिल जाएगा। डाउनलोड ऑप्शन से आपका जो भी टेम्पलेट है उसको यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो डाउनलोड बटन है उसमें क्लिक करके। तो मैं ऑलरेडी इसको डाउनलोड कर चुका हूँ। उसके अलावा यहाँ से दो प्रीमियम plugin को भी डाउनलोड करना होगा, एक जीपी प्रीमियम जो GeneratePress का एक प्रीमियम वर्जन है और दूसरा जनरेट ब्लॉक प्रो जो जनरेट ब्लॉक है Elementor का एक ऑल्टरनेटिव है और इसका भी प्रीमियम वर्जन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो इन दोनों ऑप्शन में क्लिक करके इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इन फ्यूचर जो भी अपडेट आएगा इसका जो भी लेटेस्ट फाइल होगा वो यहाँ पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद आप अपना WordPress website को ओपन कीजिए। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक फ्रेश न्यू WordPress website है, तो मैं डैशबोर्ड में जाऊंगा। उसके बाद सबसे पहले थीम में जाना होगा अपीयरेंस के अंदर। तो यहाँ पे सर्च ऑप्शन में आकर सर्च कीजिए GeneratePress, तो GeneratePress Theme आ जाएगा, इसको इंस्टॉल कीजिए। उसके बाद यहाँ पे एक्टिवेट में क्लिक कीजिए, तो GeneratePress जो थीम है यहाँ पर एक्टिवेट हो जाएगा। फिर plugin में जाइए और ऐड न्यू में क्लिक कीजिए। यहाँ पर सर्च ऑप्शन में जाइए, सर्च ऑप्शन में जाकर सर्च कीजिए जनरेट ब्लॉक्स। तो सबसे पहला जो plugin है जनरेट ब्लॉक, इसको इंस्टॉल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे एक्टिवेट में क्लिक करना होगा, तो ये plugin भी एक्टिवेट हो जाएगा। फिर से आपको plugin ऑप्शन में आना होगा और अभी हमने जो दो plugin हमारे website से डाउनलोड किया था उसको यहाँ पर अपलोड करके एक्टिवेट करेंगे। तो इसके लिए ऐड न्यू में क्लिक करना होगा, अपलोड में जाना होगा, चूज फाइल में जाकर डाउनलोड ऑप्शन के अंदर जीपी प्रीमियम और जनरेट ब्लॉक को सिलेक्ट करना होगा। फर्स्ट जीपी प्रीमियम को हम यहाँ से सिलेक्ट करके ओपन करते हैं एंड यहाँ पर इंस्टॉल नाउ में क्लिक करते हैं। अभी एक्टिवेट plugin ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो ये plugin एक्टिवेट हो जाएगा। फिर आपको ऐड न्यू में क्लिक करना होगा, अपलोड में जाना होगा, चूज फाइल में जाइए, जनरेट ब्लॉक प्रो को सिलेक्ट कीजिए, ओपन कीजिए और इंस्टॉल नाउ में क्लिक कीजिए और उसके बाद एक्टिवेट plugin में क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीनों के तीनों plugin यहाँ पर इंस्टॉल हो गया है। फिर से आपको ऐड न्यू में जाना होगा और अगर आप अपना WordPress website के अंदर वेब स्टोरी को रखना चाहते हैं तो आप यहाँ से वेब स्टोरी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो वेब स्टोरी जो plugin है गूगल का, उसी को आपको यहाँ पर इंस्टॉल करना होगा। ये ऑप्शनल है, अगर आप अपने WordPress website में वेब स्टोरी रखना चाहते हैं तभी आप इस plugin को इंस्टॉल कीजिए। फिर यहाँ से मैं एक्टिवेट कर लेता हूँ। तो इस website को डिज़ाइन करने के लिए जो भी plugin चाहिए था उसको हमने इंस्टॉल कर लिया है। तो हमारे इस website को डिज़ाइन करने के लिए जितने भी plugin ज़रूरी था उसको हमने इंस्टॉल कर लिया है। अभी हम अपीयरेंस में जाएंगे, GeneratePress ऑप्शन में क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले लाइसेंस की एक्टिवेट करने का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपका बजट है थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं तो आप हमसे लाइसेंस की बाय कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे जाकर आप लाइसेंस की को बाय कर सकते हैं और हमारा कोई भी टीम मेंबर आपके WordPress website के अंदर 24 आवर्स के अंदर वो लाइसेंस की एक्टिवेट करके देगा। अगर आपका बजट नहीं है तो इसके लिए चिंता ना करें, क्योंकि हमने जो दिखाया था हमारे website से डाउनलोड करने का प्रोसेस जीपी प्रीमियम और जनरेट ब्लॉक का, वहीं से इन दोनों plugin को आप डाउनलोड करके उसका जो भी लेटेस्ट फाइल है उसको आप अपलोड कर सकते हैं। और इस plugin का अपडेट कैसे मिलेगा उसके लिए आपको एक वीडियो मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, उसको आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको नीचे आना होगा और यहाँ पे आपको मॉड्यूल्स ऑप्शन मिलेगा। इसमें आपको ब्लॉक ऑफ मॉड्यूल्स को एक्टिवेट करना होगा, फिर एलिमेंट्स मॉड्यूल को एक्टिवेट करना होगा और फिर यहाँ पर मेनू प्लस को एक्टिवेट करना होगा और लास्ट में जो स्पेसिंग ऑप्शन है इस स्पेसिंग मॉड्यूल को एक्टिवेट करना होगा। तो आपको GeneratePress का इस चार मॉड्यूल्स को एक्टिवेट करना होगा। तो इन सभी मॉड्यूल्स को एक्टिवेट करने के बाद आपको डाउनलोड में जाना होगा। तो डाउनलोड के अंदर जो अभी आपने टेम्पलेट फाइल डाउनलोड किया था एक जिप फाइल फॉर्मेट में था, तो उसको आप अनजिप कर लीजिए। इसमें जो फोल्डर खुलेगा उसके अंदर आपको कुछ फाइल मिलेगा, तो इन सभी फाइल को इंपोर्ट करना होगा, जिससे आपको website का डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा। अभी इस डिज़ाइन को करने के लिए हमारे पास कुछ कंटेंट भी होना चाहिए। अभी हमारे पास एक फ्रेश न्यू WordPress website है, इसके चलते हमारे पास किसी भी तरह की कोई भी पोस्ट नहीं है, सिंपल से एक हेलो वर्ल्ड का पोस्ट है। तो सबसे पहले हम इस हेलो वर्ल्ड पोस्ट को डिलीट करेंगे यहाँ से, तो बिन में डाल देते हैं।
और यहीं से परमानेंटली डिलीट कर देते हैं। उसके बाद आपको टूल्स ऑप्शन में आना होगा और यहाँ पे आपको इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा, तो इंपोर्ट ऑप्शन में क्लिक करना होगा। अभी हम क्या करेंगे, हमारे इस WordPress website के अंदर Demo Content को इंपोर्ट करेंगे। इसके लिए इंस्टॉल नाउ में क्लिक करेंगे। ये जो WordPress ऑप्शन है इसी को इंस्टॉल करना है, तो इसमें इंस्टॉल नाउ में क्लिक करके सबसे पहले इसको इंस्टॉल कीजिए। उसके बाद रन इंपोर्ट में क्लिक कीजिए। तो इससे क्या होगा, यहाँ पर डेमो पोस्ट इंपोर्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। चूज फाइल में जाइए, उस फोल्डर को खोलिए और उसके अंदर W P news demo post बोलकर एक XML file मिलेगा, तो इसे आप सेलेक्ट करके ओपन कीजिए एंड अपलोड एंड इंपोर्ट में क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको एक यूज़र को सिलेक्ट करना होगा, तो मेरा जो एडमिन यूज़र है इसी को सिलेक्ट करूँगा। इंपोर्ट अटैचमेंट ऑप्शन में भी इसको चेक कर देंगे और सबमिट ऑप्शन में क्लिक करेंगे। तो इसको प्रोसेस होने में कुछ सेकंड टाइम लगेगा। उसके बाद हमारी इस website के अंदर सभी के सभी डेमो पोस्ट और वेब स्टोरी यहाँ पर इंपोर्ट होकर आ जाएगा। अगर आपके website में पहले से आर्टिकल पब्लिश है तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल डन का मैसेज आ गया है, मतलब हमारे website के अंदर डेमो पोस्ट कंटेंट इंपोर्ट हो गया है। अभी हम क्या करते हैं, हमारे website को एक बार रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे डेमो पोस्ट कंटेंट यहाँ पर आ गया है। अभी हम क्या करेंगे, एक इंपॉर्टेंट सेटिंग यहाँ पे सेटिंग के अंदर रीडिंग ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पर सर्च इंजन विजिबिलिटी ऑप्शन को चेक कर देंगे। इससे क्या होगा, इस ऑप्शन को चेक करके सेव करने से हमारा सर्च इंजन विजिबिलिटी डिसेबल हो जाएगा, मतलब हमारा website गूगल सर्च में नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? Because हमने यहाँ पर Demo Content ऐड किया है। हम नहीं चाहते हैं इस सभी आर्टिकल गूगल में रैंक करे। तो जब हम इसमें हमारा खुद का आर्टिकल ऐड करेंगे तो आप क्या करेंगे, इस ऑप्शन को अनचेक करके और सेव चेंजेस में क्लिक कर देंगे। तो फिलहाल हम इस ऑप्शन को ऑन रखेंगे। फिर आपको अपीयरेंस के अंदर GeneratePress ऑप्शन में आना होगा और यहाँ पे एकदम नीचे जाना होगा और यहाँ पे इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ से चूज फाइल में जाइए और उस फोल्डर के अंदर GeneratePress setting dot JSON file मिलेगा, इसको सिलेक्ट करके ओपन करना होगा और इंपोर्ट में क्लिक करके ओके कर देना है। तो GeneratePress थीम का जो भी सेटिंग है वो यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। अब इस पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ डिजाइन में चेंजेस देखने के लिए मिलेगा। फिर हम क्या करेंगे, कस्टमाइजेशन ऑप्शन में क्लिक करेंगे और यहाँ पे Additional CSS में जाएंगे और यहाँ पे आपको एक CSS कोड ऐड करना होगा। उस फोल्डर के अंदर आपको मिल जाएगा additional C S S dot T X T file. तो इसको आप खोलिए, इसको कंट्रोल ए से सिलेक्ट करके कंट्रोल सी से कॉपी कर लीजिए। उसके बाद Additional CSS में कंट्रोल we से पेस्ट करके और इसको पब्लिश कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको और भी थोड़ा बहुत चेंजेस देखने के लिए मिलेगा।
फिर इसको बैक कीजिए, साइट आइडेंटिटी में जाइए। तो अभी यहाँ पे जो प्राइमरी मेनू है इसके अंदर टेक्स्ट फॉर्मेट में website का नाम शो कर रहा है। अगर आप चाहते हैं इसको हाइड करके अपना एक खुद का लोगो ऐड करें तो इसके लिए हाइड साइट टाइटल ऑप्शन को चेक कीजिए। उसके बाद लोगो ऑप्शन में जाइए और यहाँ से अपना लोगो को अपलोड कर लीजिए। फिलहाल मेरे पास मीडिया लाइब्रेरी में मैंने डेमो कंटेंट ऐड किया है तो यहाँ पे एक लोगो पहले से मिलेगा। इस लोगो का साइज़ देख सकते हैं 350 बाय नब्बे पिक्सल। तो अगर आप भी अपना लोगो बनाना चाहते हैं तो इस साइज का बना सकते हैं। उसके बाद सेलेक्ट कीजिए, स्किप क्रॉपिंग ऑप्शन को क्लिक कीजिए और उसके बाद रेटिना लोगो में भी वही सेम लोगो ऐड कर लेते हैं और चूज इमेज में क्लिक करते हैं। फिर इसको पब्लिश कर देते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा प्राइमरी जो नेविगेशन मेनू है इसमें लोगो भी ऐड हो गया है। अभी हम हमारा WordPress website के अंदर जो अपीयरेंस है इसमें जाएंगे और यहाँ पे एलिमेंट्स ऑप्शन में क्लिक करेंगे। तो अभी एलिमेंट्स में किसी भी टाइप का कोई एलिमेंट्स नहीं है, तो अभी हमें एलिमेंट्स को इंपोर्ट करना होगा। तो इसके लिए टूल्स में फिर से हम इंपोर्ट में क्लिक करेंगे और WordPress के नीचे आपको रन इंपोर्ट का ऑप्शन अभी मिल जाएगा। तो यहाँ से चूज फाइल में क्लिक करके ऑल एलिमेंट्स डॉट एक्स एम एल जो फाइल है इसको सिलेक्ट करके ओपन कर लेंगे और उसके बाद अपलोड फाइल में क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारा एडमिन यूज़र को असाइन करेंगे और इंपोर्ट अटैचमेंट ऑप्शन को अभी चेक करने का ज़रूरत नहीं है, जस्ट सबमिट में क्लिक करेंगे। तो ऑल डन का मैसेज आ गया है। अभी हम अपीयरेंस के अंदर एलिमेंट्स में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आठ एलिमेंट्स यहाँ पर इंपोर्ट हो गया है। अभी अगर हम पेज को एक बार रिफ्रेश करेंगे तो इस website का जो डिज़ाइन है इसमें और भी चेंजेस देखने के लिए मिलेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं जो डिज़ाइन है ऑलमोस्ट हो गया है। अभी जस्ट हमें हमारा होम पेज को सेटअप करना होगा। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको पेज में जाना होगा और दो पेज बनाना होगा। सबसे पहले ऐड न्यू में क्लिक कीजिए और इसका नाम रखिए होम, एच ओ एम ई। और उसके बाद यहाँ पर जो पेज ऑप्शन है, मतलब ये ऑप्शन काफ़ी बार नहीं आता है, अगर नहीं आता है तो पब्लिश के साइड में जो ऑप्शन है इसमें क्लिक कीजिए, ब्लॉक एंड पेज का ऑप्शन मिलेगा। तो पेज ऑप्शन में नीचे आइए, यहाँ पर लेआउट ऑप्शन के अंदर जो साइड बार लेआउट है इसमें नो साइड बार सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद कंटेनर में आपको फुल विजिट सेलेक्ट करना होगा और डिसेबल एलिमेंट्स टाइटल को चेक कर दिए और यहाँ पे पब्लिश में क्लिक करना होगा। तो होम पेज यहाँ पर पब्लिश हो जाएगा। और एक पेज बनाना होगा जिसका नाम रखना होगा लेटेस्ट पोस्ट या लेटेस्ट न्यूज़। तो यहाँ पे मैं रख देता हूँ L A T E S T latest news. तो इसमें लेटेस्ट आर्टिकल को हम पब्लिश करेंगे। जस्ट यहाँ पे इसको पब्लिश कर देते हैं अभी। तो दोनों के दोनों पेज यहाँ पर क्रिएट हो गया है। अभी हम क्या करते हैं, सेटिंग में जाते हैं, रीडिंग ऑप्शन में क्लिक करते हैं और स्टैटिक पेज में सिलेक्ट करके होम पेज में होम पेज को सिलेक्ट करते हैं और पोस्ट पेज में लेटेस्ट न्यूज़ पेज को सिलेक्ट करके सेव चेंजेस में क्लिक कर देते हैं। इससे क्या होगा, हमारा होम पेज होम पेज में सेट हो जाएगा और लेटेस्ट न्यूज़ में जो भी लेटेस्ट न्यूज़ पब्लिश होगा यहाँ पर आ जाएगा। अभी हम होम पेज को कस्टमाइज करेंगे। तो होम पेज को कस्टमाइज करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर होम पेज को खोल के एडिट में क्लिक कीजिए और यहाँ पर होम पेज खोल के आ जाएगा। अभी उसी फोल्डर के अंदर आपको एक home page dot T X T file मिलेगा, तो इसको खोलिए। इस पूरे कोड को कंट्रोल ए से सिलेक्ट कीजिए, कंट्रोल सी से कॉपी कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे कंट्रोल वी से इस कोड को पेस्ट कर दीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो होम पेज का डिजाइन है यहाँ पे इंपोर्ट होकर आ गया है। अभी जस्ट यहाँ पे अपडेट में क्लिक करेंगे और दूसरे टैब में एक बार होम पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो होम पेज का डिजाइन है इंपोर्ट हो गया है। अभी इसमें हम कैटेगरी वाइज इसको सेट करेंगे। इसके लिए सबसे पहले होम पेज में जाते हैं एडिटिंग ऑप्शन में। तो सबसे पहले लेटेस्ट न्यूज ऑप्शन रहेगा, तो इसमें आप अगर कुछ टेक्स्ट में चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अभी हम इसमें कुछ नहीं करेंगे। यहाँ पर मैं इस ऑप्शन में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे साइड में एक लिस्ट भी ओपन होकर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको चार कंटेनर मिलेगा। पहला कंटेनर के अंदर लेटेस्ट न्यूज है। अगर आप लेटेस्ट न्यूज का जो टेक्स्ट है इसको चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। अभी हमें कुछ नहीं करना है। अगर आप इसमें जो लेटेस्ट न्यूज चार के जगह आठ लेटेस्ट न्यूज शो करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्वेरी लूप में क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो भी चार नंबर है इसको चेंज करके आठ लिख दीजिए। इससे क्या होगा, आपका लेटेस्ट न्यूज के अंदर आठ पोस्ट शो करेगा। मेरे हिसाब से चार पोस्ट सही रहेगा तो चार सिलेक्ट रहने देंगे और इसको हम फिर से ओपन करते हैं। और यहाँ पे जो सी ऑल बटन है इसमें हम क्या करेंगे, जो लेटेस्ट न्यूज़ वाला पेज बनाया था इस पेज को एक बार खोलेंगे, इसका लिंक को कॉपी करेंगे और यहाँ पे आकर इसमें जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिंक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से हैच है इसको रिमूव करेंगे और हम फिर से इस लिंक ऑप्शन में क्लिक करके उस लिंक को कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे और उसके बाद अपडेट में क्लिक करेंगे। इससे क्या होगा, जब भी कोई यूजर होम पेज को ओपन करेगा और सी ऑल में क्लिक करेगा तो लेटेस्ट न्यूज का जो पेज है इसमें आ जाएगा। तो सेकेंड कंटेनर के अंदर आप तीन कैटेगरी को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मेरे हिसाब से तीन कैटेगरी को ऐड करूंगा, आप अपने हिसाब से तीन कैटेगरी को ऐड कीजिए। तो यहाँ पे मैं कंटेनर जो सेकंड कंटेनर है इसको मैं थोड़ा एक्सपेंड करूंगा, इसमें क्लिक करके उसके अंदर और एक कंटेनर मिलेगा, इसको खोलेंगे, उसके अंदर ग्रिड ऑप्शन मिलेगा, इसको खोलेंगे तो इसके अंदर तीन कंटेनर मिलेगा, एक दो तीन। तो पहला कंटेनर को खोलेंगे, उसके अंदर क्वेरी लूप होगा। इसमें हम क्या करेंगे, ऐड पैरामीटर में क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्वेरी में क्या करेंगे, हम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे टेक्सोनॉमीज। उसके बाद टेक्सोनॉमीज के अंदर कैटेगरी को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद आप अपने हिसाब से अपने WordPress Website के अंदर जो भी कैटेगरी है उनमें से किसी भी एक कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करूंगा बिकॉज इंडिया कैटेगरी के अंदर जो भी न्यूज़ पब्लिश होगा वो यहाँ पे शो करेगा। तो इस कैटेगरी नेम में लिख देंगे इंडिया न्यूज़, ठीक है। तो इंडिया न्यूज़ यहाँ पे आ गया है। तो अभी हम क्या करेंगे, इस कंटेनर को बंद कर देंगे। उसके बाद जो सेकेंड कंटेनर है इसको खोलेंगे और क्वेरी लूप में जाएंगे और यहाँ पे भी सेम तरीके से हम पहले क्या सिलेक्ट करेंगे, टेक्सोनॉमीज, उसके बाद हम सिलेक्ट करेंगे कैटेगरी, उसके बाद हम क्या सिलेक्ट करेंगे बिजनेस या यहाँ पर वर्ल्ड न्यूज़, तो वर्ल्ड को सिलेक्ट कर लेंगे। तो आप अपने हिसाब से किसी भी कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं वर्ल्ड न्यूज़ कैटेगरी का नेम में लिख देंगे और उसमें जो वर्ल्ड न्यूज़ का कैटेगरी है उसको भी हम सिलेक्ट कर लेंगे। सेम तरीके से यहाँ पे जो तीसरा कैटेगरी है उसको भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने तीनों कैटेगरी को सेट कर लिया है, पहले इंडियन न्यूज़, फिर वर्ल्ड न्यूज़, फिर एंटरटेनमेंट कैटेगरी। तो अभी अगर हम होम पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आपको लेटेस्ट न्यूज़ के नीचे इंडिया न्यूज़, वर्ल्ड न्यूज़ और एंटरटेनमेंट न्यूज़ यहाँ पर आ जाएगा। और अगर आप पर्टिकुलर किसी कैटेगरी में ज़्यादा पोस्ट शो करना चाहते हैं तो यहाँ पे जैसे चार पोस्ट शो कर रहा है, अगर चार के जगह आप छः शो करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो नंबर है चार को इंक्रीज करके छः कर सकते हो, छः सात आठ आप जितना करना चाहते हो आप कर सकते हो। तो अभी हमारा जो सेकंड कंटेनर का काम है यहाँ पर हो गया है। थर्ड कंटेनर में वेब स्टोरी है, तो वेब स्टोरी में आपको कुछ भी चेंज करने का ज़रूरत नहीं है। जब भी आप अपना WordPress website के अंदर वेब स्टोरी को पब्लिश करेंगे तो यहाँ पर वेब स्टोरी ऑटोमेटिकली आ जाएगा। और अगर आपकी website के अंदर वेब स्टोरी फीचर्स नहीं है, मतलब वेब स्टोरी आप पब्लिश नहीं करते हैं, तो सिंपली ये जो थर्ड कंटेनर है यहाँ पे क्लिक कीजिए डॉट में और डिलीट में क्लिक कर दीजिए, तो ऑप्शन यहाँ से हट जाएगा। मेरे इस केस में मेरे लिए ये जो वेब स्टोरी फीचर्स है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं इस ऑप्शन को रखूँगा। तो यहाँ पे सिंपली जो सी ऑल वाला ऑप्शन है इसमें आकर जो वेब स्टोरी पेज का लिंक है इसको ऐड करना होगा। तो वेब स्टोरी का लिंक कहाँ से मिलेगा, आप अपना website का जो यूआरएल है उसके बाद स्लैश लगाइए और उसके बाद वेब डैश स्टोरी लिखकर एंटर मारिए, तो यहाँ पे पेज खोल के आ जाएगा। इस लिंक को कंट्रोल सी से कॉपी कर लीजिए और यहाँ पर जो सी ऑल ऑप्शन है इसमें जो लिंक ऑप्शन है हैच को रिमूव कर लीजिए पहले, फिर से इस लिंक ऑप्शन में क्लिक कीजिए और कंट्रोल we से उस लिंक को ऐड कर दीजिए। और उसके बाद थर्ड कंटेनर को भी अपडेट कर दीजिए और इस पेज को एक बार होम पेज में जाकर रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वेब स्टोरी ऑप्शन है इसमें जब सी ऑल में क्लिक करेंगे तो हमारा जो वेब स्टोरी का जो डेडिकेटेड पेज है यहाँ पे खोल के आ जाएगा। उसके बाद जो एकदम लास्ट में कंटेनर है इसके अंदर मिल जाएगा और एक कैटेगरी, तो इसमें हम एक कैटेगरी को ऐड करेंगे। तो सबसे पहले कंटेनर को एक्सपेंड करते हैं और इसके अंदर आपको क्वेरी लूप मिल जाएगा। यहाँ पे मैं ऐड पैरामीटर में क्लिक करके वही सेम तरीका, पहले हम सिलेक्ट करेंगे टेक्सोनॉमीज, फिर सिलेक्ट करेंगे हम कैटेगरी, फिर सिलेक्ट करेंगे हमारे कैटेगरी। तो यहाँ पे मैं बिजनेस कैटेगरी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो इस पर्टिकुलर एरिया में बिजनेस कैटेगरी के अंदर जो भी बिजनेस न्यूज़ होगा वो यहाँ पे शो करेगा। और उसके अलावा यहाँ पे जैसे छः पोस्ट शो कर रहा है, छः के जगह अगर आप आठ करना चाहते हैं आठ कर सकते हैं, चार करना चाहते हैं तो चार भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सिक्स रहने दूंगा बिकॉज मैं छः से ज़्यादा यहाँ पर पोस्ट शो नहीं करना चाहता। और उसके बाद यहाँ पे जो कैटेगरी ऑप्शन है इसमें मैं रिमूव करके लिख देता हूँ बिजनेस, तो बिजनेस न्यूज़, तो बिजनेस न्यूज़ मैंने यहाँ पे लिख दिया। अभी ये जो बिजनेस कैटेगरी का लिंक है यहाँ से मैं खोलूँगा व्यू ऑल में क्लिक करूँगा और इस लिंक को मैं यहाँ से कंट्रोल सी से कॉपी करूँगा और सी ऑल में जाकर हैच को यहाँ से मैं लिंक से रिमूव करूँगा और यहाँ से मैं फिर से यहाँ पे क्लिक करके लिंक ऑप्शन में जाकर उस लिंक को कंट्रोल we से पेस्ट कर दूंगा। फिर मैं क्या करता हूँ, पेज को एक बार रिफ्रेश करता हूँ और होम पेज में जाकर मैं इस पेज को एक बार रिलोड करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो website का होम पेज का डिजाइन है यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। इसके बाद हम सीखेंगे कि साइड बार का कस्टमाइजेशन हम कैसे करेंगे। देखो यहाँ पे साइड बार ऑप्शन में कुछ भी चेंज करने का जरूरत नहीं होता है। सिंपली गूगल एडसेंस का कोड अगर आपको प्लेस करना होता है तो कैसे करना होता है वो भी मैं बता देता हूँ। और अगर आप लेटेस्ट न्यूज़ के जगह और कुछ शो करना चाहते हैं वो कैसे करना होगा मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए हम फिर से बैक करेंगे, अपीयरेंस के अंदर जाना होगा और यहाँ पे एलिमेंट्स ऑप्शन में जाना होगा। तो यहाँ पे आपको साइड बार विजिट का एक एलिमेंट्स मिलेगा। तो यहाँ पे एडिटिंग में क्लिक कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको एक एच टी एम एल कोड मिलेगा। तो इसके अंदर हमने सिंपल सा एक डेमो ऐड का जो इमेज है उसका कोड यहाँ पे मैंने लगा के रखा है, जिसके चलते यहाँ पे आपको एक इमेज ऐड शो कर रहा है। एक्चुअली में कोई ऐड नहीं है। तो अगर आपकी website में गूगल एडसेंस का अप्रूवल है तो गूगल एडसेंस का जो रिस्पॉन्सिव बैनर ऐड है उसका कोड यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, तो यहाँ पे गूगल एडसेंस का ऐड शो करना स्टार्ट कर देगा। उसके बाद लेटेस्ट न्यूज़ ऑप्शन में अगर आप कुछ भी शो करना चाहते हैं, जैसे लेटेस्ट आर्टिकल, लेटेस्ट न्यूज़ या ब्रेकिंग न्यूज़, तो इस टेक्स्ट को आप सिंपली चेंज कर सकते हैं। और अगर आप नंबर ऑफ पोस्ट को कम या ज़्यादा करना चाहते हैं तो सेकंड कंटेनर के अंदर जो कैरी लूप ऑप्शन है इसमें जाकर यहाँ पे फिलहाल 10 है, 10 के जगह अगर आप 6 करना चाहते हैं तो इसको 6 कर सकते हैं। अगर आप 10 के जगह 10 ही करना चाहते हैं या 15, आप जितना पोस्ट शो करना चाहते हैं वो यहाँ पे कर सकते हैं। उसके बाद जस्ट अपडेट में क्लिक करना होगा, तो यहाँ पे आपका साइड बार का जो कस्टमाइजेशन है सक्सेसफुली हो जाएगा। अभी हम फुटर कस्टमाइजेशन को देखेंगे, बिकॉज फुटर में क्या है कि यहाँ पे कॉपीराइट सेक्शन मिलेगा और privacy policy, disclaimer, about us and contact us का ऑप्शन मिल जाएगा। तो फुटर को एडिट करने के लिए अपीयरेंस के अंदर फिर से एलिमेंट्स में जाना होगा। साइट फुटर में यहाँ पे एक एलिमेंट्स मिलेगा। एलिमेंट्स के अंदर साइट फुटर बोलकर एक एलिमेंट्स मिलेगा, उसको आप एडिट में क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे जैसे website नेम है इसको आपको चेंज करके अपना website का नाम रखना होगा, जैसे W P J N K R I dot com. तो यहाँ पे आप WP Jankari के जगह आप अपना कंपनी का नाम, अपना website का नाम रख दीजिए। उसके बाद जैसे यहाँ पे privacy policy, disclaimer, about us, contact us option है, तो इसमें अगर आप लिंक ऐड करना चाहते हैं तो इसमें क्लिक कीजिए, पेन आइकन में क्लिक कीजिए, हैच को रिमूव करके आप पर्टिकुलर उस पेज का जो लिंक है इसको पेस्ट कर दीजिए। अभी मेरे पास ऐसा कोई पेज नहीं है तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो लेटेस्ट न्यूज़ का जो पेज है उसी का लिंक मैं डेमो पर्पज़ के लिए ऐड करूँगा। तो कंट्रोल we से पेस्ट करके और यहाँ पे मैं सेव में क्लिक कर दूंगा। तो इससे क्या होगा, आपका लिंक ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका लिंक ऐड हो गया है। तो सेम तरीके से आप डिस्क्लेमर में भी ये लिंक ऐड कर सकते हैं, अबाउट अस और कॉन्टैक्ट अस में भी उस लिंक को ऐड करके यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, आपका फुटर का जो लिंक और ये जो कॉपीराइट सेक्शन है कस्टमाइज हो जाएगा। तो चलिए आप बना लेते हैं एक Primary Menu. जैसे यहाँ पे लोगो शो कर रहा है, उसके बाद यहाँ पे मेनू एकदम ठीक से शो नहीं कर रहा है। इसके लिए क्या करेंगे, अपीयरेंस के अंदर मेनू में क्लिक करेंगे, मेनू का नाम रख सकते हैं Primary Menu, और यहाँ पे Primary Menu और ऑफ कैनवास मेनू, इन दोनों ऑप्शन को चेक करके क्रिएट में क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे सी ऑल में पेज में होम पेज को ऐड कर सकते हैं या लेटेस्ट न्यूज़ को ऐड कर सकते हैं। कैटेगरी में आप अपने हिसाब से जो भी कैटेगरी ऐड करना चाहते हैं, जैसे business, entertainment, India and world, तो इन सभी कैटेगरी को मैं मेरे हिसाब से ऐड कर लेता हूँ। उसके बाद अगर आप वेब स्टोरी का लिंक ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे कस्टम लिंक्स में जाइए और यहाँ पे जो वेब स्टोरी का लिंक था यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ और कंट्रोल सी से इस लिंक को कॉपी करता हूँ और यहाँ पे मैं सबसे पहले यू आर एल्स में उस यू आर एल को डालता हूँ और यहाँ पे जो लिंक टेक्स्ट है इसमें हम वेब स्टोरी या जस्ट स्टोरी लिख के ऐड मेनू में क्लिक कर देंगे। उसके बाद इंडिया को यहाँ पे ऊपर में रखेंगे, फिर वर्ल्ड को रखेंगे और सेव मेनू में क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर हम होम पेज को एक बार रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा हमारा जो मेनू है यहाँ पे प्रॉपरली सेट हो गया है। अभी अगर लेटेस्ट न्यूज़ में क्लिक करेंगे तो ऐसे ओपन होगा, अगर हम एंटरटेन में क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से ओपन होगा और अगर हम स्टोरीज़ में क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से ओपन होकर आएगा। तो फाइनली हमने हमारे इस News Website का डिज़ाइन को कंप्लीट कर लिया है।